पर आपको क्रिकेट प्रेडिक्शन प्रवाइट की जाते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में लिंक आपको description में मिल जाएगा अधिक जनकारी के लिए आप WhatsApp नमबर पर भी contact कर सकते हो दोस्तों अगर आप chess में नए हैं तो आप हमारी chess के basic rule वाले वीडियो भी देख सकते हैं उससे आपको chess सीखने में बहुत जादा असानी मिलेगी तो आईए दोस्तों शुरू करते हैं trick नमबर वन से दोस्तों ये trick बहुत ही easy है इस trick को आप तभी apply कर सकते हो जब आप black PC से खेल रहे होते हो मालो आपको opponent जो है bishop के आगे वाले pawn से opening करता है तो आपको क्या करना है आप अपने king के आगे वाले pawn को एक square आगे चलेंगे और अगर जो आपका opponent है वो knight के आगे वाले pawn से अपनी चाल चलता है तो दोस्तों आप उसी वक्त जीत जाओगे आए देखते हैं कैसे आप अपनी queen को move करोगे f4 square पर king को direct check होगा और इस check को stop करने का कोई भी तरीका नहीं है इसका मतलब क्या हुआ white जो है वो checkmate हो गया है और आप जीत चुके हो तो देखा आपने कितना easy trick था ये दोस्तों आप बोलोगे ऐसा हमेशा ही थोड़ी होगा कि हमारा opponent जो है यही move प्ले करेगा तो चलिए trick no.2 की और बढ़ते हैं जिस trick को Magnus Carlson ने apply किया था और Bill Gates को checkmate किया था दोस्तों Magnus Carlson इस time में पूरी दुनिया में no.1 chess player है तो आपको ये trick तो जरूर आनी चाहिए आईए आपको मैं बताता हूँ इस match में वो Bill Gates के साथ खेल रहे थे और इस match में जो Bill Gates है वो white pieces से खेल रहे हैं और उन्होंने start किया था king pawn opening से यानी कि king के सामने वाले pawn से दो कदम चलना Magnus ने शुरुआत की अपने knight को develop करके Bill Gates ने भी अपना knight develop किया उसी के साथ है दोस्तों कुछ ही moves के बाद Bill Gates ने castle कर लिया Castling का मतलब होता है king को एक safe location में ले जाना आप देख सकते हो कि जब भी कोई player है जो वो castling करना चाहता है तो वो अपने king को 2 square move करेगा और rook के साथ वो exchange हो जाएगा जैसे ही Bill Gates ने castle किया आपकी ये trick शुरू हो गई king के सामने वाले जो pawn है वो बहुत ही weak हो गए अब हमें क्या करना है हमें उन pawns पर attack करना है Magnus ने ये attack किया bishop और knight के साथ आपको opponent क्या करेगा आपको bishop को attack करने के कोशिश करेगा लेकिन आपको bishop move नहीं करना है आपको अपने दूसरे knight से attack करना है आपको opponent जैसे ही bishop को capture करेगा आपको knight से take back करना है अब देखो आपके opponent के पास कोई better option नहीं है अगर वो यहां से अच्छे moves भी खेलता है फिर भी आप advantage में होंगे और आप इस game को जीत जाएंगे लेकिन अगर वो अपनी knight से आपकी knight को capture कर लेता है तो आप अपनी queen से checkmate कर दोगे और इस game को जीत जाओगे देखा आपने कितना असान था और कुछी moves में आप checkmate कर दोगे अपने opponent को Magnus Carlson ने यही trick यूज़ करके game को 9 moves में जीता था बात कर लेते हैं trick number 3 की यह trick और भी ज्यादा easy है आपको एक important बात बता दूँ जब भी game start होता है तो bishop के आगे वाला pawn जो है वो बहुत weak pawn होता है हम उसी को attack करेंगे दोस्तो इस बार आप white से play कर रहे हो और आप king's pawn opening से start करोगे आपको opponent भी आपकी copy करता है और king के आगे वाला pawn move करता है आप अपनी queen से attack करोगे और माल लो वो अपनी knight को develop करता है आप क्या करोगे आप अपने bishop को बाहर निकालोगे और उसी pawn पर attack करोगे आपका opponent कोई भी move क्यों न करें आप उसे असानी से queen से checkmate कर सकते हो जैसे उसने अपना bishop move किया for example तो आप क्या करोगे आप queen से सिदा checkmate कर दोगे तो देखिए दोस्तों आपको मैंने आज 3 tricks बताई तीनों tricks बहुत ही जादा easy थी आपको ये तीनों tricks याद रखनी है और आप इन tricks को खेल कर बहुत ही जल्दी जो है chess match को जीद सकते हो तो दोस्तों आज की वीडियों बस इतना ही I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा ऐसे ही वीडियों पाने के लिए YouTube चैनल को सब्सक्राइब जूरूट करें इसी के साथ साथ आप Telegram चैनल को जोईन करना बिल्कुल न भूले Telegram चैनल पर आपको cricket predictions प्रोवाइड की जाते हैं वो भी बिल्कुल फ्री में Link आपको description में मिल जाएगा अधिक जानकारी के लिए आप WhatsApp नमबर पर भी contact कर सकते हो मिलते हैं आप से एक और नई वीडियो में